जय सत्यम सिद्धाय नमः। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sidh Nuskhe में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है एक ऐसा आयुर्वेदिक उपाय बताऊंगा जो लोग शुक्राणुओं की कमी से परेशान हैं, जिनको स्वप्न दोष की बीमारी है, वीर्य का पतलापन है, धात रोग की बीमारी है और शीघ्र पतन की समस्या है। दोस्तों जो ये वीडियो है इस वीडियो को लास्ट तक देखना और पूरी देखना। अगर आप वीडियो को लास्ट तक नहीं देखोगे तो इसमें आपका नुकसान है। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी का बटन जरूर दबा दे ताकि आप तक आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो सबसे पहले पहुंच जाए। दोस्तों आपको करना क्या है, कहीं भी आयुर्वेदिक स्टोर पर जाना है, मेडिसिन जहां पर भी आयुर्वेदिक आपको दवाई मिल जाए वहां से आपको जो है छह चीज़ें लेनी है। ध्यान से देख लेना दोस्तों उन चीज़ों को। नंबर एक, वसंत कुसुमाकर रस तीन ग्राम। नंबर दो, त्रिबंग भस्म जो है पाँच ग्राम। सिद्ध मकर ध्वज पाँच ग्राम। परवाल पिष्टी दस ग्राम। अबरक भस्म दस ग्राम और गिलोय सत दस ग्राम। इन सभी चीज़ों को लेकर के जो है आप साठ पुड़िया बना लेनी है आपको इन सभी भस्मों की। और साठ पुड़िया बनाने के बाद सुबह और शाम के टाइम खाना खाने से आधा घंटा पहले जो है एक पुड़िया सुबह और एक पुड़िया शाम को जो है पानी के साथ या शहद के साथ आपको लेनी है। एक इसके साथ आपको जो है दूसरा प्रयोग करना है, उसमें आपको लेना क्या है, अश्वगंधा चूर्ण सौ ग्राम, सफ़ेद मूसली चूर्ण सौ ग्राम, सतावर चूर्ण सौ ग्राम, कोच बीज जो धुले हुए कोच के बीज हैं उसका चूर्ण ढाई सौ ग्राम और जो है ढाई सौ ग्राम ही सफ़ेद कुंजा जिसको चिरमटी बोलते हैं वो भी आपको शोधित लेनी है ढाई सौ ग्राम। इन सभी चीज़ों को कूट पीस का जो है बारीक पाउडर बना देना है। और बारीक पाउडर बनाने के बाद खाना खाने के आधा घंटे बाद या एक घंटा बाद जो है दूध में एक एक चम्मच डाल के सुबह और शाम जो है दूध को ठंडा करके इसका सेवन करना है। इस दवाई का आपको रिजल्ट जो है पंद्रह दिनों में मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और जिन्होंने लगातार इसको तीन महीने प्रयोग कर लिया उनको इन सभी समस्या से छुटकारा मिल जाएगा।
और इसके साथ दोस्तों एक ध्यान रखने योग्य बात यह है कि आपको किसी भी प्रकार का गर्म भोजन, यानी जिससे आपकी तासीर गर्म हो या आपके अंदर गर्मी करे, खट्टाई, खट्टे पदार्थ है और जो है तले हुए बाजारू भोजन बिल्कुल नहीं करना है। संभोग, हस्त मैथुन इत्यादि बिल्कुल नहीं करना है। अपने विचारों को साफ और शुद्ध रखें, ये आपको परहेज करने हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की यह जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर आज की यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपसे मुलाकात करूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसा ही उपाय लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद। Thanks for watching this video.